हाँ जी दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये जानना चाहते थे, ये पूछना चाहते थे कि सर अगर हम Costing पढ़नी स्टार्ट करें तो किस ऑर्डर में Costing पढ़नी चाहिए। आप मेरे साथ वंस एंड फॉर ऑल ये लिस्ट बना लो चैप्टर्स की, इस ऑर्डर में Costing पढ़नी चाहिए, इसी ऑर्डर में Costing रिवाइज भी करनी चाहिए। ठीक है जी। तो देखिए, रिवीजन का भी लिखवा दूंगा, स्टडी का भी लिखवा दूंगा। जब आप पहली बार पढ़ रहे हो तो स्टडी करते हुए मेरे हिसाब से सबसे पहले आप मटेरियल चैप्टर पढ़िए, फिर आप लेबर पढ़िए। लेबर को आप एम्प्लॉय कॉस्ट भी बोलते हैं, वो एक ही बात है, ठीक है ना। फिर आप ओवरहेड्स पढ़िए, ओवरहेड वाला चैप्टर पढ़िए। फिर आप एक्टिविटी बेस्ड Costing पढ़िए, एक्टिविटी बेस्ड Costing. देखिए ये जो चार चैप्टर है ना, ये एक स्लॉट है, या फिर मैं यूँ कहूँ कि ये एक ग्रुप है, इसे मैं ग्रुप वन बोल देता हूँ, ठीक है। फिर आ जाते हैं अलग चैप्टर्स, जैसे कॉस्ट शीट, फिर इसके बाद आ जाता है कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम। आप ये लिख लीजिए क्योंकि ये लिस्ट आपके पास है नहीं, ठीक है ना, कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम। फिर इसके बाद मेरे हिसाब से आपको पढ़ना चाहिए unit job batch, unit job and batch. और ये तीनों पढ़ लेने के बाद आप कभी भी, मतलब इसमें ऊपर नीचे कहीं भी कर सकते हो रिकंसिलिएशन को। सेवन पे रिकंसिलिएशन भी पढ़ सकते हो, एट पे रिकंसिलिएशन भी पढ़ सकते हो, दोनों तरफ समझ आ जाएगा अच्छे से। ये आपका है यूनिट टू। और फिर आता है आपका यूनिट थ्री के टॉपिक्स, जैसे कि जिसे मैं बोलता हूँ स्टैंडर्ड, मार्जिनल एंड बजटरी। अब ये तीनों ना अलग हैं। अलग होने का मतलब ये है कि ये तीनों चैप्टर्स जो हैं ये दुनिया से अलग चलते हैं। सर ऐसे क्यों कह रहे हो दुनिया से अलग? क्योंकि ये कई बच्चे स्टार्टिंग ही स्टैंडर्ड से करते हैं, कर सकते हो। कई बच्चे स्टैंडर्ड मार्जिनल बजटरी ही सबसे पहले पढ़ते हैं, क्योंकि इनका ऊपर वाले इन आठ चैप्टरों से कोई लेना देना नहीं है। मतलब जब तक ये चार, ये तीन चैप्टर नहीं पढ़े होंगे कॉस्ट शीट अच्छे से समझ नहीं आएगी। मतलब यूनिट वन पे डिपेंडेंट है यूनिट टू, लेकिन यूनिट थ्री जो है वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, यूनिट थ्री किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। फिर आता है आपका अगला चैप्टर जो है सर्विस सेक्टर Costing, ये भी किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। फिर आता है प्रोसेस Costing, जो कि किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। और फिर आता है joint and by product, joint and by product, ये भी किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। क्या मेरी बातें आपको समझ आई मैंने क्या कहा? ये चार यूनिट्स में Costing को पढ़ो, कोशिश ऐसे ही करो कि इस ऑर्डर में पढ़ो। और रिवीजन किस ऑर्डर में करनी चाहिए मैं वो आपको समझा देता हूँ। देखिए फर्स्ट रिवीजन जब होगी आपकी, पहली बार जब आप रिवाइज करोगे तो इसी ऑर्डर को फॉलो करना, फॉलो सेम।
Follow same as study, यानी जब आप पहली बार स्टडी कर रहे हो उस ऑर्डर में जो आपने पढ़ाई की थी उसी ऑर्डर को फॉलो करो फर्स्ट रिवीजन में। लेकिन जो एंड की रिवीजन्स होती हैं, आखिर दिनों की रिवीजन, आखिर के मान लो पंद्रह दिन बचे हैं, बीस दिन बचे हैं, आप एक बार क्विक रिवाइज करना चाहते हो दो दिन में कोर्स को, तो पता है क्या करना, मतलब जो सेकंड एंड ऑनवर्ड्स रिवीजन, इसका मतलब समझते हो आप क्या होता है? सेकंड एंड ऑनवर्ड्स रिवीजन का मतलब सेकंड रिवीजन और उसके आगे अगर आप उतने तक पहुंचते हो, मौका मिलता है आपको, तो मेरे हिसाब से सबसे पहले रिवाइज़ करना चाहिए यूनिट नंबर थ्री, फिर रिवाइज़ करना चाहिए यूनिट नंबर टू, फिर रिवाइज़ करना चाहिए यूनिट नंबर फोर और अंत में रिवाइज़ करना चाहिए यूनिट वन। ऐसा ऑर्डर क्यों बोल रहा हूँ मैं? देखिए ये यूनिट पहले आप करो थ्री, क्योंकि ये हाईएस्ट वेटेज का है, इसमें से लगभग थर्टी परसेंट पेपर बनता है। फिर करो इसे, इसमें से लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट पेपर बनता है। मैं इसे अंत में क्यों रखवा रहा हूँ, मैं आपको उसका रीज़न दे देता हूँ। इसको अंत में इसलिए रखवा रहा हूँ बेटा क्योंकि ना ये चैप्टर आपने सबसे अच्छे से पढ़े होते हैं अगर आपने स्टार्टिंग यहाँ से करी है। यूजुअली क्या होता है, एक एक ना हम लोग बायस्ड होते हैं, जब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो हम शुरू वाले चैप्टर्स में ज़्यादा ध्यान देते हैं, ज़्यादा देर लगाते हैं, ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे से डबल श्योर हो हो के पढ़ते हैं। लेकिन जैसे जैसे करिकुलम आगे चलता है हमें रियलाइज़ होता है हमारे पास समय कम है, टाइम उतना नहीं है, अनलिमिटेड टाइम नहीं है, तो हम अपने स्टडी को ऑल्टर कर लेते हैं, हम थोड़ी अपनी स्पीड को ऑल्टर कर लेते हैं। तो बाकी के चैप्टर आपने कंपेरेबली फास्टर पढ़े होंगे एंड वाइस वर्सा। इसलिए कभी कभी मैं ऐसे भी कराता हूँ बैचेज में, मैं लाइव बैच में कभी कभी ऐसे भी कराता हूँ कि इससे स्टार्टिंग कर देता हूँ। क्यों? क्योंकि उससे ही बेनिफिट होता है कि अगर आपने सबसे भारी टॉपिक सबसे अच्छे से पढ़े होंगे, क्योंकि जो शुरू में पढ़ते हो सबसे सबसे डिटेल टॉपिक पढ़ते हो, तो ये चैप्टर सबसे ज़्यादा बेटर प्रिपेयर हो रखे होते हैं बच्चों के। ये सिर्फ इसी माइंडसेट से मैं इधर ये चैप्टर कभी कभी पहले करा देता हूँ, वरना अगर आप लीगली सही ऑर्डर बोलें तो मटेरियल से होना चाहिए, लीगली सही ऑर्डर ये है। बट हाँ, मैंने मैं बैचेज में लाइव बैच में इधर से भी पढ़ाता हूँ, लेकिन otherwise I would say that this remains to be a best pattern जो मैंने भी आपके सामने लिखा है। बोलिए मेरी बातचीत आपको समझ आ गई? मैंने क्या कहा, ऑर्डर ऑफ स्टडी आपको सबको समझ आ गया? ये लिख लिया आप सभी ने जो लेट भी आए होंगे या कभी भी अपनी अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, अगर आप रिकॉर्डेड बैच पढ़ रहे हैं तो आप इसी ऑर्डर को कोशिश करें कि फॉलो करें। ठीक है जी, थम्स अप। बोलिए समझ आ गई ये बात परफेक्टली?